हेलो स्टुडेंट्स वैलकम टुएर ओनलाइन इंगलीच क्लास फोर स्टांडर 11 बोच स्ट्रीम साइन्स एन कॉमर्स आजे तमारा इंगलीच में आपने ग्रामर टोपिक भणवाना छीए जेचे लेंगवेज फंक्शन एटलेके फंक्शनल लेंगवेज छे ते इंगलीच लेंग्वेज मां तमने खबर छे जुद्या दिदा फंक्शन वोई छे तमें दस्वादोर मां पड़ी गया छो ते बेजिक फंक्शन पण तमारा अविश शके छे अईया आपड़े ते अमुक अलग फंक्शन छे जोई शुओने तिमने वाकिरेच नाओ पन सिख फंक्शन आविश शके तो एक तो छे शोईंग कंडिशन शरत दर्शावे जे मां इफने अनलेस जेवा शब्दोन उप्योग करिये छिए कंपेरीजन एडलेके सर्खामनी जे मां तमें त्रन डिग्री न उप्योग करो छो पोजिटीव कंपेरीटीव अन्ने सुपल लेट पची चे कॉंट्रास्टिंग एडलेके विरोधाबास बन्ने जे वाक्यमा बे बाबता पेलीवे बन्ने एक बिचानी विरुधमावे छे दो ओल्दो बट येट जेवा शब्दोनों प्योगते मां करिये छिए श्ोयं पर्पजट लेएके हेतू बतावे कि कोई क्रिया करवानों हेतू सूछे ते दर्शावे छे ओफेरिंग सजेशन जथो तेने केवाहिच्ये एडवाइस के कोई ना पड़े सूचन अथवा तो सलहापी है शोएंग रिजल्ट एड़ले के कोई क्रिया थती होई तो तेनू परीणाम दर्शावे छे पची चे एक्स्प्रेसिंग चोईस के तमारी कोई पड़े वस्तु माटे नी चोकस पसंद की बताया चे अपना विकल पड़े वस्तु माटे जुदी जुदी सेंटेंस बिल्डिंग एटलेके वाक्य रचनाव उपराय चे अन्य वाक्य रचनाव तमारी कंप्लीट द सेंटेंस माटे सीखवानी चे जो ये वन बाई वन सौथी पेलू फंक्षन चे शोईंग कंडिशन शोईंग कंडिशन चे ये शरत-दर्षाव अंटे वपराय चे, अन्ने तेनि अंदर आप्ने शब्द जोईए, तो इफ के अन्नलेस आवे चे, अन्नलेस चे नोर्मली नकार वाक्य माटे वपराय चे यहारे पंणलेस वाक्य होई छे त्यारे तेनूंडुजे बिजू वाक्य चे ए आमां हम्मे प्लस कर्ता प्लस वीवन एटले के साधा वर्तमान काल नुक्रियापद एस के ये साड़ो रूप होई छे अथ्वा तो साधो रूप होई छे पच्छी बीजा वाकियानी अंदर जोए तो तेमा कर्ता अने तेनी साथे क्रियापदो जेवा के केन शेल वील में जेवा शब्दो आवे छे अने तेनी साथे क्रियापद नुमूल रूपट लेके वीवन अने पच्छी ना अन्या शब्दो तो आहाती वाकियरज ना टाइप ए ना कंडिशनल वाकियानी जेमा साधो वर्तमान काल होई छे फर एक्जांपल आपड़े जोईये के if we win this match we will reach at the top तो यहां कंडिशन बतावी छे के if we win this match जो आपड़े आमेच जीतीशू तो आपड़े we will reach at the top तो आपड़े टोच पर पहुंची जेशू आपड़े उपन्नु वाकिया साधो वर्तमान काल हो चे पंड़े तिन बोलेचे जेम भविश्यामा बोलते होई तेम के जो आपड़े आमेच जीतीशू तो आपड़े टोच पर पहुंची जेशू तो तो यहां जो ईशको छो के if वाड़े पेलू वाकिया तेमा वी नी ब जीती है तो we will not reach at the top तो आपने टोच पर नहीं पोचे तो आ वाक्ये छे उपर नूँँ वाक्ये छे तेनू नकार वाक्ये माँ चेंज करियुँछे तो आना पर्थी जोई शक्या के अनलेस छे क्या रे वाक्ये मां उप्योग थाई छे जारे तमें नकार अत्माकता दर्शा आवो त्यारे टाइप B छे जेमां इफ पछी सादो भूत्काड आदे छे के इफ प्लस कलता आने वीटू वीटू अट लेके तमारू भूत्काड नूँचे क्रियापद नू रूप होई छे ते प्लस बीजय वाक्ये मां करता अन्ने साहे करे क्रियापद नूचे ते भू करतानी ऑज़ुमां वी-टू आपेलो छे बूत्काड लू पापेलो छे के इफ ही प्लेड वेल्ड जोते सारू रंययों होग फे टो rhymesल फोья संभावना द खेड लेके वाक्य छे काल पनी कोई छे जो यह आगल टाइप सी कंडिशन इन पास्ट के वाम आवे छे अन्य तेनी अंदर पूर्ण भुद्काल नों प्यग्धत तो होई छे के इफ करता अन्य तेनी साथे हेड प्लस वी थ्री हेड प्लस वी थ्री आपड ने खबर छे पू प्लस वी थ्री येटलेके भूतक्रुद्धन रोप चे प्लस वी जा वाक्या नियंदर करता अन्य सहाय कारक्रिया पदो जेवाके कूड वूड अथवा तो माइट वप्राई छे आन्य तेनी साथे वाक्य रजनमा पच्छी शब्द वापर आवे छे हे आन्य पच्छी we could have won the match के जोन ते सारू रम्यों होत तो आपने match जीती शकत तो आय पून भुत्कालनी वाक्य रजना छे के इव जोन हेड़ प्लेड हेड़ प्लेड छे यह पून भुत्काल छे यह तलाने आपने कई शक्यी कंडिशन इन पास्ट तो we could have won the match तो तो में जो शको छो कूड साथे है अने हेवनी साथे वीननू प्रुद्ध कृद्ध वापरियों छे के जो सारी रम्यों होत तो आपने match जीती शक्या होत तो टाइप सी ना जे वाक्यों छे तेने इफ ने अनलेस वीना पन दर्शावी शकाई छे फक्त टाइप सी ना वाक्यों ने जेम के जो हिए के अनलेस ही इन्वाइटेड मी I would not have attended his party आज है अनलेस नो प्योकरी ने बनाविव छे के अनलेस ही इन्वाइटेड मी जो तेमने आमंतरित नहीं करे I would not have attended his party तो हुँ तेनी बाटी अट्रेंड करिश नाई तो एनों अनलेस काड़ी ने यहेड नों उप्योकरी ने वाक्य बनावे लुँझे के के हैं लोट इंवाइटेड मी नौट्छुकाम लखी हूं यहां कि अनलेस काड़ी यहां तो हैड ही नोट इन्वाइटेड मी आई वूड नोट हेव अटेंडेड हीस पार्टी बाजुनु जो वाक्ये छे सेम टुसेम आ जाऊँचे फक्त छे पेला वाक्ये बाद चेंज थासे क्या अनलेस का डियोर लेते वाक्ये माटे हेड अने करतानी बाजुमां में नोट लगाडे दितु इफ आल उदारं जोईएं तो इफ वीजु वाक्ये छे था पेशेंट्स लाइफ वूड हेव बीन हेव बीन एटला माटे यूज करू छे के ते पेसीव वाक्या छे एक्टिव पेसीव छे तमें दसमामा भणीज गया आसो तो एमाधे आपड़े इफ शब्द काडी ना खेने हेड नोप्योग करीने वाक्ये बनावोई तो आरिते बनें के हेड डॉक्टर अराइविड इन टाइम तो पेशेंट्स लाइफ वूड हेव बीन सेव तो वीजु वाक्ये छे सेम तो सेमा चेंज थयो पेला वाक्ये मां के इफ काडीन ये तमारे सुल लगवानू छे हेड अब ये तमारे नोट लगावनी जरूर नथी क्यांके अनलेस वाड़ू वाक्या नथी तो एड़ डोक्टर अने पछे डाइरेक्क रिया पाद अराइविड इन टैंक तो यहां इफ छे ये निकले गयो आव आरजना छे एफक्त टाइप सी ना वाक्ये ने दर्श्राम माटेज भपराई छे आगल जोहिए कंपेरीजन एकदमीजी छे कंपेरीजन छे एमाा तडीग्री आपडेवा परिये motivating पॉजीटिव डीग्री अने शुपलेटिव डीग्री इक तुमने खबर छे पॉजीटिव डीग्री छे समानता हाद सेयाँ छे चेह मां हकार वाक्या के मां 5 shorter SH 42 अब्यक करता होई छे जारे एक वचन होई positive degree त्यारे नो अधर नो अपयोग थाई छे आने बहु वचन होई त्यारे very few वप्राय छे जोई है एक वचननी अंदर नो अधर आने एनी साथे तमारू जेते एक वचननु नाम होई छे ते वप्राय छे पच्छी आवे छे क्रिया पद पच्छी is आने पच्छी तमारू विशेशन अटलेके adjective अने फरीती पाच्छी अपड़े is बच्छे जे तमारू adjective छे अने पच्छी is आने पच्छी आवे छे वाके तमारे करता अने यह वाके रचना छे ए पच्छी अन्य शब्द दोते मां अने जोई है बहु अचन निवाके रचना जोई है तो very few अने यहां बाजुमा आउसे तमारू बहु अचन नू नाम अने क्रिया पद एडलेके टूबी नू रूप हसे अने पच्छी आउसे एज अथा तो सो पन तमे वापरी शको छो पच्छी वीशेशन अने पच्छी पच्छी करता जोई है उद्धार अने जोई है तो तमने वधा रख्याला उसे नो अधर नी वाके रचना साथे जोई है कि नो अधर श्टूड़न्ट इन अवर क्लास इस सो इंटेलीजन्ट एज मीथ तो नो अधर शब्दवा परियो अने एक वच्छन नाम छे एक वच्छन मा आवसे एटले के मैं यहां इस यूज करियो छे तो नो अधर श्टूड़न्ट इन अवर क्लास इस सो इंटेलीजन्ट एज मीथ यां मीथ छे यह मारो करता छे कि मीथ जेटलू क्लास मां विजू कोई इंटेलीजन्ट न थी आवे वेरी फ्यू नो प्योक क कई उथे जसे आर शा माटे तो अगल बहु वच्छन आपियो छे स्टूड़न्ट तो वेरी फ्यू स्टूड़न्ट इन अवर क्लास आर सो इंटेलीजन्ट एज मीथ के आपड़ा वर्ग खंड़नी अंदर मीथ जेटला थोड़ाज स्टूड़न्ट इडलेके थोड़ाज स्टूड़ना वाकी रिचन तमने समझ मां आवी गया शे द्यान राखू के 9 अधिर साथे 1 वचन नाम होय तेसी और कंपेरिटि descriptive वचन अधिकता दर्षा आवय शे अधिकता कि एक वचन मां करता साथे क्रियावद टुबी नू रूप पच्छी जेते तमारू जे कमपेरिटिव नू रूप छे ए यार वाड़ू अथवा तो मोर वाड़ू अने पाछड आपणेजे शब्द लगाड़ी छिए देन अने पच्छी आउसे एनी अधर अने एनी बाजू मां एक वचन नाम एक वचन नी अंदर एनी अधर शब्दा वपराई छे जरे बहू अचन मां जोईए तो वाके रजना सेम टो सेम अच्छे फक्त क्या चेंज थासे एनी अधर छे तो एने बड़लेसों आउसे मेनी अधर अथ्वा तो मोस्ट अधर अने बाजू मां से बहूँ वचन ना के करता प्लस क्रियापल प्लस जेते कंपेरिटिवनों रूप तमारे वाक्यमा दर शावू छे ते पच्छी धेन पच्छी मेनी अधर अथ्वा तो मोस्ट अधर अने पच्छी बहूँ वचन ना टेनी साथे मोर शब्दव अपराई छे कमपेरिटेमा तो हेमदाबाद is more polluted than एक वचन मा वापरिऊ छे टले एनी अधर लख्यू छे तो एनी अधर सिटी इन गुज्राट सिटी छे एक वचन नामा प्यलू छे के गुज्राट मा विजा शेहर करता एहमदाबाद छे बतारे प्रदुशीर छे बहुव अचन जोई है तो आका स्टडीज मोर केरफूली धेन मोस्ट अधर तो मोस्ट अधर छे बहुव अचन ते जथी बाजुम बहुव अचन नाम मा स्टुडन्ट ने बढ़ले में स्टुडन्ट स लख्यू छे पाछल एस लगावियो छे तो आका स्टडीज मोर केरफूली धेन मोस्ट अधर स्टुडन्स इन धर क्लास के वर्ग खंड मा विजा विद्यार्थियो करता आकास छे एकुग कार्जी थी अगर जो ए सुपलेटिव डिग्री जे श्रेष्ट ता दर्शावें चे मा अपड़े विश्येशन ने आगर आर्टीकल्स दह लगावता हो ये चे ते तमने बधाने ख्याल अजसे जो ए एक वचन नी वाग के रजना के करता क्रियापद अने पछी तमार आर्टीकल्स दह अने सुपलेटिव डिग्री रूप एटले के एस्टी वाड़ू अथवा तो मोस्ट वाड़ू रूप अने बाजुमा उसे एक वचन नू नाम एकदम इजी छे वाग के रजना बहुवचन मा करता क्रियापद अने धने बढ़ला तमारे लाक्षे वन ओफ त बराबर क्लास मा सवथी होश्यार छोकरी छे तो यहां 10 क्लेवरेस्ट छे सुपलेटिव डिग्री छे अने बाजुमा एक वचन आप्यू छे एटले के गल जाप्यू छे गल्स नती फक्त सुचे गल राबर बी जुगा के जोई है तो शी इस वन ओप धा मोस्ट क्लेवरेस्ट गल् आपड़े यूस कर्यू एटले के भववचन यूस कर्यू छे तेही पंपरीशु girls in the媽 ng के she is one of the most cleverest girls in the class के वर्गखण नी ओस्यार छोकर्यों मानी ते एक छे तो comparison ना function ने रजुकरा माट भीजी एक पड़ वाक्य रजना आवे छे जे चे डबल comparison चे comparative degree माट उप्योग करिये छे जनी अंदर शरू अत्माब्ल लखे चे आटिकल ध पची comparative नू रूप होई छे पची करता पची क्रियापद अन्ने पची अन्यशब्द अन्ने तेवीच आजे वाक्य रजना आपेली छे तेवीच वाक्य रजना वाळू भीजू वाक्या आवे छे बराबर एक्जांपल जो एड लख्या लावे कि शी वाक्या हाड शी अन्मच आवे सिंपल वाक्या आपेला छे तो एना उपर थे आपड़े डबल कमपेरीजन करिये तो आपेला तो आर्टिकल ध लगाडवानों द अन्ने हाड नू एजग्टी सू बन छे हाडर तो हाडर शी वाक करता ने जे क्रिया पदर थात अन्य शब्द होए ते के दो हाडर शी वाक्स तो मोर शी अन्म के जेटलों सकत मैनत कर्षे तेटलों ते बतारे कमाशे विजो जाल जोईए तो इफ यू आर पंक्चुल यू विल गेट गूड रिवर्ड के इफ यू आर पंक्चुल यू व एनु कमपेरिटिव सु थाई छे बेटर तो था बेटर रिवर्ड यू विल गेट तो तम्हें जोई शको चामाँ बनने वाके नी वाके रिजना छे ए सेम छे आने के वैचे डबल कमपे रिजन आगल जो एक कॉंट्रास्टिंग कॉंट्रास्टिंग एटले के वीरोधाब दर्शाव माटे कईया कईयो शब्द नो प्योग थे शके छे तो दो ओल्दो हावेवर एस बट आबधा शब्दों छे एक कॉंट्रास्ट रजू करे छे वाके रिजना जोई ए तेनी आपने तो दो दो साथे कर्ता क्रियापद अने जेते एडजेक्टियों था तो एड़ विशेशन आता तो क्रिया विशेशन दर्शाव तो शब्द होई छे पची कोमा आवे छे वाके मां अने फरीथी पाचुनाव वाक्या करता क्रियापद साथे नोई छे फर एक्जांपल जोई ए के दो ही इस ब्लाइड के ते आंधरो छे चता पड़ ही कें क्रोस द रोड क ते रोड छे एक्रोस करी शके छे तो लेके रस्तो पार करी शके छे तो ते आंधरो छे छता पड़ ते रस्तो पार करी जाए तो बन्ने वाके छे एक बीजाने विरुद्मा आप्यों छे कि आंधरो हुआ छता ते रस्तो पसार लेके पार करी शके छे आगा जोई है हावे सब्सक्क्रिया ब्लाइंड ही अज हुआ खिते रोडर पार करी शके यह बांना els को से直ड़gging जनी अंदर एडजेक्टिव औन एडवब चे एशरुवात मा वप्राई छे लेके विशेशन अथा तो क्रिया विशेशन छे एशरुवात मा वप्राई छे औने पची शब्द वप्राई छे विरोधा बास दर्शावतो एज अने एज पची मुखवा मा आवे छे करता औने पची क्रिया पद अने पची बीजू वाक्या छे एए मुख्य रचना प्रम्याणे मुखवा नुए छे जो ये ब्लाइंड एज ही इस के आंधळो हुआ छता ते he can cross the road ते road पार करी शके छे तो बधा वाक्यानों मिनिंग सेम अच्छे के ते आंधळो छे छता road पार करी पची तो एकदम सींपल बट वालू वाक्या छे पची जो ये इनस्पाइट ओफ ने डिस्पाइट के इनस्पाइट ओफ अने डिस्पाइट पची हमेशा क्रियापद नो आयन जिवाडो रूप वापरहामा आवे छे औने पच्छी एडजेक्टिव के एडवब लखवामा आवे छे अने जारे डिस्पाइट होई छे त्यारे बाजु मां विशेशन अथवात तो नाम लख फाम आवे छे एक्जांपल जो हुआ है इंस्पाइट ऑफ वकिंग हाड ही फेड इंस्पाइट ओफ ओपिंग हाड सकत मेहनत करवा छतां ही फेड ते निश्फळ थयो तो वीरोधाबस दर्शाव के मेहनत सकत करी छतापं पन ते निश्फळ गयो वीजुवाकिये छे बढ़ोव वाँ छता, he can cross the road, कि ते road पसार करी शके छे, त्री जुवाग के जोए के in spite of hard work, हवे यह तमें जोए शको छो कि ing में वापरियू नथी, बीजी वाँके रचना में वापरी छे, कि in spite of नी साथे, हमें सुवापरियू छे, तो hard work, एटले के तेनू विशेशन अने तेनू नाम वापरियू छे, कि in spite of hard work, के सखत मेहनत करवा छता, he feel, तेनी शफळ थयो, तो त्रणे वाँके रचना छे, तमें उप्योग करी शको छ आगल जो ये श्वाइंग पर्पस एटले के हेतु दर्शावा माटे, तो तेनी वाँके रचना मां, के मुख्य वाँके जेते सामन्य रचना प्रम्माने आउतु होई, ते होई छे, पछी 100 धेट अथ्वातो इनो दर धेट नो उप्योग करी शकवानों छे, पछी करता सह सहायकार क्रियापद हो, सहायकार क्रियापद हो जेवाके कया क्रिया, तो केन, कूड, वील, वूड, मे, माइड, शेल, अने शूर, आटला क्रियापद मां थी कोई पन क्रियापद आवी शके छे, पछी तमारू आ क्रियापदों साथे नू क्रियापद नो रूप छे, क्यो आउसे मूल्ड रूपने पछी अन्या शब्द फरिती जो ये वाक्य रजना पेला जेते नॉर्मल वाक्य रजना प्रमाणे नुझे मुख्य वाक्य होई छे ते पछी वह छे सोधेट अथ्वा तो इनोडर ठेट पछी करता साहेकार क्रियापद आने वीवानेट लेके मूल क पछी अपाजाने अन्या शब्द एक्जांपल जोवो क्रिश वर्क हार्ड सोधेट ही कें गूड रीजन के एक्रिश चे एस अखत मेनत करेचे सोधेट जेती करी ने तो इस उबतावे परपजेट लेके तेनों हेतु बतावा के शामाटे ते हाड़ वक करे छे तो जेती कर करी ने he can get good result के ते सारू परी नाम मेलवी शके बीजो एक्जांपल जोई है क्रिश वर्क हार्ड इन ओडर देट तो इन ओडर देट नों प्योग पन तेज रिते थाए के क्रिश चे हाड़ वक के लेके सकत मेनत करे छे के जेती करी ने he can get good result के जेती ते सारू परी नाम मे जेती करी ने धेकूड अवे उपर भूतकाल जेट ये या can get good जेती करी ने तेओ अन धेकूड अन गमाई शके more नी वधारे पैसा ब्राबर जो तमारा पेला वाक्ये मां काल छे वर्तमानू वही तो तमारे वर्तमानू सहे करक्रिया पद वापरवानू अने जो पेला वाक जेते रचना प्रमाणेनू अने पची इन ओडर टू तो टूनी बाजुमा हमेशा क्रिया पदनू मोल्ड रूप लखवानू होई चे अने पची अन्या शब्द एक्जांपल जोई है के he works hard in order to get better result के ते सखत मेनत करे चे शा माटे के to get better result सारू परिणाम मेलवा माटे तो सखत मेनत सा माटे करे चे सारू परिणाम मेलवा माटे तो तेनों हेतु सुचे सारू परिणाम मेलवानू 3G वाक्यरजना जोई है मुख्य वाक्य अने तेनी साथे उप्योग मा आवे छे with a view to तो वीथा व्यूटू तेनों पर्ण उप्योग हेतु देश्वामा टेश थाई छे अने वीथा व्यूटू नी साथे तमारे हम्मेश्या आएंजी वाडू क्रिया पदनुरू वापरवानों छे अने पछी अन्यशब्दोर चोईए कि he works hard with a view to getting better result कि he works hard ते सकत मैनत करें चे with a view to कया हेतु थी तो to getting better result कि सारू परिणा मेलावाना हेतु थी ते सकत मैनत करें चे ताहाथा तू showing purpose आगर जोए offering suggestion आथवा तो giving advice के कोईने सला आथवा तो सुचे ना पाहुए त्यारे तेनी वाकी रजना पण एकदम easy छे करता साथे should आथवा तो out to अन्ने तेनी साथे हमेशा क्रियापद नो मुढ़ रूप अन्या शक्द एकदम easy you should try to speak English everyday you should try to speak तारे बुल्वानों प्रहत्न करवो जोए शुँ तो English everyday रोज के तारे रोज English बुल्वानों प्रहत्न करवो जोई है तो हुँ कोई न्या सला आथवा तो सुचे ना पूछू के शू करवो जोई है वीजू छे he out to wear a helmet के तेने helmet पहरवो जोई है तो आँ सुचना अटले के सुचना पे छे suggestion आपे छे अगर बीजी वाकरजना जोई है के should and out to अने अथवा भी जू सुपयो करी शकाई छे head better तेनी वाकरजना पड़ उपर जेवी छे head better नी साथ है क्रिया पदनू मुल्ड रूप he had better wear a helmet के तेने helmet पहरवो जोई है he had better wake up early के तेने सवारे वेला उठवो जोई है पच्छी त्री जी वाकरजना छे के why don't you नो उप्यो करी ने तमे प्रश्ना वाक्य बनावी शको छो कोई ने तमें सुचन आप प्रश्ना वाक्यामा तो why don't you नो उप्यो थाई छे के why don't you ने साथ्या तमारे क्रिया पदनू मुल्ड वापरवान वोई छेने पच्छी जेतियान न्या शब्द जेमके एक्जांपल जो के why don't you join in English class के तुँ English class जोईन केम नथी करतों हुएने सुचन आप पूछो बराबर तो योना जवाब मौन लखिश्तों मने सुचन आप तो छब्द मार्शे के जेमके हुएनें कई शको छो के you should join in English class के तारे English class जोईन करवो चोई है तो तमे why don't you नो उप्योग करी ने पण सजेशन वाड़ो वाक्यों एटले के प्रश्ण वाक्यों बनावी शको हवे तमे only suggest नो पण उप्योग करी शको चो कई रीते तो suggest नी साथे तमारे ING वापरवानू होई छे तो I suggest visiting the Eiffel Tower के हुसुसुच ना पूछू के Eiffel Tower नी मुलाकात लेवी जोई है वीजू वाक्ये छे के suggest नी साथे धेट वाक्या धेट आउसे औने पछी नुझे ते ING उप्योग नती करियू पन्नुझे वाक्ये छे यहनू अलग रिते लखुचू के I suggest that you visit the Eiffel Tower के हुसुच ना पूछू के तार Eiffel Tower नी मुलाकात लेवी जोई है तो आहांतु तमारू offering suggestion यहां आपणे lecture पूरो करिये छे अन्या आगलना lecture मां आपणे आगलना वजारे फ